आज को मुंबई ऐर्पोर्ट के बारे में बताने वाले हैं यह यह का क्वारांटाइन और आपका ट्रेवलिंग किस सरी तरीकेसर रहने वाला है इसकी जानकारी हम आगे आपको इस वीदियो में बताने वाले है तो वीडियो आप द्धियान से देख्ते लहें इससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि दिली एरपोर्ट को लेकर भी बहुत सारी लोगों के सवाल आ रहे थे दिली एरपोर्ट का वीडियो हमने पहले से ही बना रखा हुआ है आप हमारे चैनल पर जाकर वो वीडियो देख सकते हैं इसके अलबा आप स्क्रीन पर आ रहे आई के बटन पर भी क्लिक करके दिली एरपोर्ट का वीडियो देख सकते हैं फ्रेंट्स बात करते हैं मुंबई एरपोर्ट की तो मुंबई एरपोर्ट पर आने वाले समय में बहुत सारी यात्री टावल करने वाले हैं क्योंकि ज्यादा तर फ्लाइटे इस समय जो आने वाली हैं वो किरला को छोड़कर मुंबई एरपोर्ट और दिली एरपोर्ट पर ही लैंड करेंगी तो इसके लिए आपको यह पता होना चाहिए कि यहाँ पर कॉरंटाइन और बाकी की फैसलिटी किस तरीके से है ताकि ऐसे लोग जो कि मुंबई के रहने वाले नहीं हैं एक्जामपल के लिए पूर्णे के रहने वाले हैं तो यहाँ पर उनका कॉरंटाइन पूर्णे में ही किया जाएगा आपको बताना चाहेंगे कि ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि यात्री को आसानी हो इसके साथ मु मुंबई एरपोर्ट से किसी दूसरे स्थान पर लेकर जाये जा रहा है तो यह फ्री में नहीं होने वाला है यहाँ पर स्टेट ट्रांसपोर्ट की गाडिया है जो कि आपको उस स्थान पर लेकर जाएंगी लेकिन इसके लिए आपको किराया देना पड़ सकता है जो कि कॉरंटाइन साथ दिन का रहने वाला है यह दि आप इंटरनेशनल पैसेंजर्स हैं तो और बाकी का साथ दिन आपको हों कॉरंटाइन में बिताना पड़ेगा इन सब के अलावा यह आप प्रेगनेट महीला है यह आप किसी बच्चे के साथ ट्रैवल कर रही है यह फिर समय में मुंबई एरपोर्ट पर ट्रैवल करना चाहते हैं तो आपको यह सारी बाते पता होनी चाहिए उमीद करते हैं कि आपको इस वीडियो से कुछ लाव होगा ऐसे ही और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और वीडियो उन लोगों तक जरूर शेयर करें जो कि आने वाले समय में मुंबई एरपोर्ट पर आते हैं ताकि उनको आसानी रहे